हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Worksheet number 12। Worksheet number 12 social science का Worksheet है, हमारे अतीत भाग एक का। ये Worksheet है क्लास सिक्स का। आज हमें Worksheet में डिस्कस करना है अध्याय दो, आखेट खाद्य संग्रह से भोजन उत्पादन तक। आखेट खाद्य संग्रह से भोजन उत्पादन तक को समझने से पहले बच्चों आप यहाँ अपना नाम लिखें और यहाँ आप अपने क्लास टीचर का नाम लिखें। ये Worksheet है 6 नवंबर 2020 का। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। आखेट खाद्य संग्रह। आखेट शब्द का अर्थ होता है शिकार करना। किस प्रकार पहले लोग जो है वह शिकार के माध्यम से अपना भोजन प्राप्त करते थे। उसके बाद धीरे-धीरे उन्होंने बहुत सारी चीजें सीखी और वह अब क्या करने लगे, उत्पादन यानी अनाज उगाने लगे और अपना भोजन संग्रह करने लगे। तो आज हम इसी के बारे में जानेंगे। बदलती जलवायु। लगभग बारह हजार साल पहले दुनिया की जलवायु में बड़े बदलाव आए और गर्मी बढ़ने लगी। इसके परिणाम स्वरूप कई क्षेत्रों में घास वाले मैदान बनने लगे। इससे हिरन, बकरी, भेड़ और गाय जैसे उन जानवरों की संख्या बढ़ी जो घास खाकर जिंदा रह सकते हैं। जो लोग इन जानवरों का शिकार करते थे वे भी इनके पीछे आए और इनके खाने पीने की आदतों और प्रजनन के समय की जानकारी हासिल करने लगे। अब यहाँ देखिए, बात कब की है, लगभग बारह हजार साल पहले की। जलवायु में यानी हमारी प्रकृति में क्या हुआ, बदलाव हुआ, गर्मी बढ़ने लगी और इस बदलाव से क्या हुआ कि कई क्षेत्रों में घास के मैदान बनने लगे जिसमें हिरन, बकरी, भेड़, गाय जैसे कई जानवरों की संख्या दिनों दिन बढ़ती गई जो घास खा करके जिंदा रहते हैं। अब देखिए, पहले के लोग जो जानवरों का मांस खाते थे सिर्फ, अब वे क्या करने लगे, उन्होंने इनके बारे में बहुत सारी जानकारी हासिल की। उन लोगों ने देखा कि किस प्रकार ये जानवर खाते पीते हैं, इनकी आदतें कैसी हैं और प्रजनन का समय क्या है। ये सारी जानकारियाँ उन्होंने हासिल की। अब हम किसके बारे में पढ़ेंगे, नाम और तिथियों के बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ देखिए, पुरातत्वविदों ने इतिहास के अलग-अलग काल के अलग-अलग नाम रखे।
पुरातत्वविद उन्हें कहते हैं जो पुरानी चीज़ों को खोजते हैं और उनके बारे में लोगों को बताते हैं, उन्हें हम पुरातत्वविद कहते हैं। और ये नाम बड़े-बड़े भी हैं। आरंभिक काल, आरंभिक काल यानी आरंभ का काल, जिसे कहा गया पूरा पाषाण काल। अब देखिए बच्चों, पूरा पाषाण काल कहने का अर्थ है प्रागैतिहासिक युग का वह काल यानी वह समय जब मानव ने पत्थरों के औजार बनाने शुरू किए थे। यह दो शब्दों यानी प्राचीन, पूरा शब्द का अर्थ होता है बच्चों प्राचीन, और पाषाण शब्द का अर्थ होता है पत्थर, यानी प्राचीन काल में पत्थरों के द्वारा बनाए गए जो भी औजार थे उन्हें हम पूरा पाषाण काल के नाम से जानते हैं। यह नाम पूरा स्थलों से प्राप्त पत्थर के औजारों के महत्व को बताता है। पूरा स्थलों कहने का अर्थ है बच्चों, जब पुरातत्वविदों के द्वारा खुदाई हुई और उनमें जो भी औजार उन्हें मिले उनसे पता चला कि यह जो भी औजार हैं यह कब के औजार हैं, पूरा पाषाण काल के औजार है। पूरा पाषाण काल 20 साल पहले से 12,000 साल पहले के दौरान माना जाता है। कब से कब के दौरान माना जाता है? तो यह माना जाता है 20 लाख साल पहले से 12,000 साल पहले के दौरान के काल को क्या कहा जाता है? पूरा पाषाण काल। आप हमेशा इसे ध्यान रखें, इसे कहा जाता है पूरा पाषाण काल। मानव इतिहास की लगभग 99% कहानी इसी काल के दौरान घटित हुई। यहाँ मानव इतिहास कहने का अर्थ है मानव के आरंभ की जानकारी पूरा पाषाण काल के समय ही हुई थी और साथ ही उनके द्वारा इस्तेमाल किए गए औजारों की जानकारी भी पूरा पाषाण काल में ही हुई थी। जिस काल में हमें पर्यावरणीय बदलाव मिलते हैं उसे मेसोलिथ यानी मध्य पाषाण युग कहते हैं। इसका समय लगभग 12,000 साल पहले से लेकर के 10,000 साल तक माना जाता है। किसका समय? तो मध्य पाषाण युग का। मध्य कहने का अर्थ है बच्चों जो मध्य युग यानी बीच का समय होता है उसे हम मध्य कहते हैं। इस काल के पाषाण औजार आमतौर पर बहुत छोटे होते थे, उन्हें माइक्रोलिथ यानी लघु पाषाण कहा जाता है। जो मध्य पाषाण युग के औजार मिले वह कैसे थे? तो बहुत ही छोटे थे, इसीलिए इसे लघु पाषाण के नाम से भी जाना जाता है। अगले युग की शुरुआत लगभग 10,000 साल पहले से होती है।
इसे नवपाषाण युग कहा जाता है। नव का अर्थ है नया और पाषाण का अर्थ है पत्थर, अर्थात नवपाषाण काल। अब देखिए बच्चों, हमने देखा पूरा पाषाण का आरंभ कब से कब माना जाता है? 20 साल पहले से 12,000 साल पहले के दौरान जो भी काल आरंभ हुआ था उसको पूरा पाषाण काल कहा जाता है। और मध्य पाषाण काल का आरंभ 12,000 साल से 10,000 साल तक के काल को माना जाता है। उसी प्रकार नव पाषाण काल, नव पाषाण काल का आरंभ 10,000 साल से पहले माना जाता है। नव शब्द का अर्थ होता है नया और पाषाण शब्द का अर्थ तो आप लोग जानते ही हैं। आप हमें कमेंट में बताएं पाषाण शब्द का अर्थ क्या होता है। तो चलिए बच्चों, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, दुनिया की जलवायु में बड़े बदलाव कब आए? कब दुनिया की जलवायु में बड़े बदलाव आए? तो यहाँ देखिए, दुनिया की जलवायु में बड़े बदलाव 12,000 साल पहले आए। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पे आप आंसर लिखेंगे 12,000 साल पहले। आप इसे पूरा लिख सकते हैं, अपने नोटबुक में आप लिखें, दुनिया की जलवायु में बड़े बदलाव 12,000 साल पहले आए। दूसरा है हमारा लघु पाषाण क्या है, लघु पाषाण किसे कहते हैं? तो देखिए इसका आंसर आप यहाँ से लिख सकते हैं। देखिए यहाँ से आप प्रश्न संख्या दो का उत्तर लिख सकते हैं। जिस काल में हमें पर्यावरणीय बदलाव मिलते हैं उसे मेसोलिथ यानी मध्य पाषाण काल कहते हैं। इसका समय लगभग 12,000 साल पहले से लेकर 10,000 साल पहले तक माना गया है। इस काल के पाषाण औजार आमतौर पर बहुत छोटे होते थे। इन्हें माइक्रोलिथ यानी लघु पाषाण कहा जाता है। तो ये हो गया आपके प्रश्न संख्या दो का उत्तर। तीसरा प्रश्न है, नवपाषाण युग से आप क्या समझते हैं? तो तीसरे प्रश्न का उत्तर आप यहाँ से लिखेंगे बच्चों। यहाँ देखिए, ये है आपके तीसरे प्रश्न का उत्तर। तीसरे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, अगले युग की आरंभ लगभग दस हजार साल पहले से होती है। इसे नवपाषाण युग कहा जाता है। नव का अर्थ नया और पाषाण यानी पत्थर, अर्थात नवपाषाण काल। तो प्रश्न संख्या तीन का उत्तर ये हो गया, यहाँ से लिखेंगे आप। तो बच्चों ये Worksheet यहीं समाप्त होता है। Worksheet आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताएं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को अवश्य SUBSCRIBE कर लें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर अवश्य करें ताकि उन्हें भी Worksheet नंबर 12 को सॉल्व करने में हमारी वीडियो से हेल्प मिल सके। तो मिलते हैं अगले Worksheet में। आप सबका धन्यवाद।